नमस्कार, आज की खबर चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी खबरें लेकर आए। हम आपको बताएंगे दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए हैं दोस्तों दो बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर दोस्तों, आज भारत 70वां गणतंत्र दिवस मना रहा है। दोस्तों हम आपको आज की खबर चैनल की ओर से गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं दे रहे हैं दोस्तों। और हम आपको साथ ही ये भी बताएंगे कि 26 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है गणतंत्र दिवस, इसके बारे में हम आपको पूरी रिपोर्ट देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, ट्रंप ने भारत को धमकी दे डाली। क्यों धमकी दे डाली, क्या कर दिया भारत ने ट्रंप का, हम आपको पूरी खबर बताएंगे। शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा खबरों का सिलसिला और पहली खबर हम आपको बताते हैं। हमारी आज की पहली बड़ी खबर दोस्तों, आज भारत 70वां गणतंत्र दिवस मना रहा है। दोस्तों हम आपको आज की खबर चैनल की ओर से शुभकामनाएं दे रहे हैं दोस्तों। और हम आपको बताएंगे दोस्तों 26 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है गणतंत्र दिवस और तारीख को क्यों नहीं मनाया जाता, हम आपको इसके बारे में पूरी खबर बताने जा रहे हैं दोस्तों। पहले हम आपको शुभकामनाएं फिर से देते हैं कि आज भारत 70वां रिपब्लिक डे मना रहा है दोस्तों। हर साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज भारत और सभी भारतवासी अपना 70वां गणतंत्र दिवस सेलिब्रेट कर रहे हैं दोस्तों, मना रहे हैं। दोस्तों हम आपको जानकारी दे दें, इस दिन सन 1950 में हमारे देश को संविधान प्राप्त हुआ था दोस्तों। दोस्तों आज का यह दिन हमारे लिए गौरव का दिन है, लोकतांत्रिक का दिन है, संवैधानिक का दिन है। दोस्तों हम आपको बताएं, आज के दिन सभी लोग एक दूसरे को राष्ट्र प्रेम से सरोबार बधाई देते हैं दोस्तों, बधाई संदेश देते हैं दोस्तों। हम आपको इस बात की भी जानकारी दे दें दोस्तों, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी और मशहूर गायक संगीतकार भूपेन हजारिका और भारतीय जनसंघ के पूर्व नेता और प्रख्यात समाज सेवी नानाजी देशमुख को भारत रत्न का सम्मान दिया जा रहा है। दोस्तों हम आपको बताएं, शनिवार शाम को सरकार की ओर से यह सबसे बड़ा ऐलान किया गया दोस्तों। तो हमने दोस्तों बताएं आपको कि आज जो भारत 70वां गणतंत्र दिवस मना रहा है दोस्तों, यह 26 जनवरी के दिन ही क्यों मनाया जाता है, इसके बारे में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं दोस्तों। 26 जनवरी का दिन भारत के इतिहास में विशेष महत्व रखता है। इस दिन कई ऐतिहासिक घटनाएं हुई है। साल उन्नीस सौ उनतीस में दिसंबर में लाहौर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ था। दोस्तों हम आपको बताएं, इस अधिवेशन में प्रस्ताव पारित कर इस बात की घोषणा की गई थी, यदि अंग्रेज सरकार द्वारा 26 जनवरी 1930 तक भारत को डोमिनियन का दर्जा नहीं दिया गया तो भारत को पूर्ण रूप से स्वतंत्र देश घोषित कर दिया जाएगा। जब अंग्रेज सरकार ने कुछ नहीं किया तब कांग्रेस ने 26 जनवरी 1930 को भारत को पूर्ण स्वराज्य घोषित कर दिया। भारत की आज़ादी के बाद संविधान सभा की घोषणा की गई, जिसने अपना कार्य 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस से शुरू किया। संविधान सभा ने 2 साल 11 महीने 18 दिन में भारतीय संविधान का निर्माण किया। तो दोस्तों हमने आपको बता दिया कि 26 तारीख की जो डेट है दोस्तों वह बड़ी महत्वपूर्ण तारीख है दोस्तों। दोस्तों हमने बताया कि क्यों मनाया जाता है 26 जनवरी को ही भारत का गणतंत्र दिवस, इसके बारे में हमने आपको पूरी रिपोर्ट दे दी है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों, ट्रंप ने भारत को धमकी दे डाली। क्यों धमकी दे डाली? क्यों भारत ने आखिरकार ऐसा क्या कर दिया डोनाल्ड ट्रंप का कि डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को धमकी दे डाली? इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। दोस्तों अमेरिका और चीन के बीच में जो ट्रेड वार चल रहा है दोस्तों वह किसी से छुपा नहीं है। दोस्तों आप सब जानते हो कि अमेरिका और चीन के बीच में दोस्तों जो व्यापार समझौते चल रहे हैं दोस्तों उसके अंदर दोस्तों समस्याएं आ रही है। हाँ दोस्तों, दोनों ही देश चाहते हैं कि वह अपने अपने जो इंपोर्ट ड्यूटी है उसको कम करे, लेकिन दोस्तों अभी कोई भी देश कम करने को तैयार नहीं है दोस्तों। और अब जो अमेरिकन राष्ट्रपति है दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप दोस्तों वह भारत से यही चाहता है कि वह भी इंपोर्ट ड्यूटी कम करे। कौन कौन से सामानों पर दोस्तों? एक तो डोनाल्ड ट्रंप ने बताया अमेरिकन विस्की, और दोस्तों जो वो एक अमेरिकन बाइक आती है दोस्तों हार्ले डेविसन। हाँ दोस्तों इन दोनों प्रोडक्टों के ऊपर दोस्तों आयात शुल्क भारत कम करे। दोस्तों इसके बारे में ही दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को धमकी दी, अगर हम मतलब भारतवासी आयात शुल्क को कम नहीं करेंगे तो दोस्तों अमेरिका क्या करेगा कि जो हमारे देश के प्रोडक्ट अमेरिका के अंदर जाते हैं वह उनके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा देगा। हाँ दोस्तों इस प्रकार की धमकी अमेरिका ने भारत को दी है। तो दोस्तों भारत क्या ना करता। हाँ दोस्तों अमेरिका ने जब कह दिया कि वह ऐसा करेगा तो करेगा दोस्तों, अमेरिका को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों वह तो विकसित देश है दोस्तों, हमारा देश विकासशील देश है दोस्तों। हमारे लिए दोस्तों अमेरिका के अंदर व्यापार करना दोस्तों बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। हाँ दोस्तों इसलिए हमने क्या किया दोस्तों, जो हार्ले डेविसन की मोटरसाइकिल है दोस्तों उसके ऊपर पहले 100% का आयात शुल्क लगता था दोस्तों, उसको घटाकर हमने 50% कर दिया।
और दोस्तों जो विस्की है दोस्तों उसके ऊपर भी दोस्तों जो आयात शुल्क लगता है उसको भी हमने कम कर दिया। हाँ दोस्तों, आयात शुल्क के ऊपर ही दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को धमकी दी थी। दोस्तों अमेरिका ने साफ-साफ कहा है कि हमारे देश के अंदर व्यापार करना है तो हमारे प्रोडक्टों को सस्ता करना होगा, उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी घटानी होगी। और दोस्तों भारत ने ऐसा कर दिया है क्योंकि दोस्तों भारत को फिलहाल अभी अमेरिका के बाजारों की ज़रूरत है। हाँ दोस्तों, आने वाले समय में कोई चीज़ बदल सकती है। दोस्तों यह हमारी आज की पूरी खबर। नमस्कार।